Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज की वीडियो पर मैं आपको टीवी किट पर जैसे कि power supply ख़राब हो जाता है तो हमें module लगाना पड़ता है, तो हम module का कनेक्शन किस प्रकार से करेंगे तो उसी के बारे में आज मैं छोटा सा जानकारी देने वाला हूं। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन होगा, उसे प्रेस करके सब्सक्राइब कर लें और उसके बाजू से दिख रहे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो दोस्तों, आप जैसे कि देख सकते हैं इसका power supply जो है ख़राब हो चुका है और पहले से भी इसे किसी मैकेनिक ने रिपेयर किया है, लेकिन रिपेयर ये नहीं हो पाया है। तो दोस्तों, इस पर एस टी आर सप्लाई है, जीरो सात सौ पैंसठ नंबर का इस पर एस टी आर लगा हुआ था और इसका हीट सिंक मैंने बाहर कर दिया है एस टी आर निकालने के लिए। और अब आपको बताऊंगा कि यदि आप एस टी आर सप्लाई वाले कलर टीवी की किट पर power supply पर यह module लगाना चाहते हैं, कनेक्शन करना चाहते हैं, तो आप कैसे करेंगे। आप इसे ट्रांजिस्टर सप्लाई पर भी लगा सकते हैं और एस टी आर सप्लाई पर भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि टेलीविज़न पर अगर एस टी आर सप्लाई है तो आप इस module का उपयोग कैसे करेंगे, कैसे इसका कनेक्शन करेंगे। आप इसका कनेक्शन एस टी आर में भी वैसे ही कर सकते हैं और साथ साथ यदि टीवी किट आपका ट्रांजिस्टर वाला है तो आप ट्रांजिस्टर सप्लाई में भी इसका कनेक्शन जो है सेम वैसे ही कर सकते हैं। आपको module को हीट सिंक पर माइका के साथ अच्छे से कस लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें आपको तीन वायर दिख रहा है, एक रेड कलर का, एक ब्लैक कलर का, एक ब्लू कलर का। तो दोस्तों, अधिकतर आपको module में एक वायर जो है ब्लू की जगह इस पर आपको ग्रीन वायर मिलेगा, अधिकतर आपको ग्रीन वायर ही मिलेगा, ब्लैक, रेड और ग्रीन। तो दोस्तों, इस पर ग्रीन की जगह ब्लू वायर है। और आपको सिंपल सा यह जो मेन फिल्टर कैपेसिटर होता है, इसका जो माइनस होता है तो ब्लैक वायर आपको माइनस में लगा देना है। देख सकते हैं दोस्तों, माइनस आपको कहीं भी दे देना है। और इसके बाद ये जो ब्लैक वायर है आपको माइनस में लगाने के बाद ये जो आपका रेड वायर है तो रेड वायर आपका मेन सप्लाई के लिए होगा, तो आपको दोस्तों मेन कैपेसिटर पर नहीं लगाना है। ये जो आपका मेन फिल्टर जो सप्लाई है, पॉजिटिव सप्लाई, ये आपका एस एम पी एस पर इन होता है और जहाँ से आपका यह यही सप्लाई आउट होता है जो कि आपके एस टी आर में जाता है या कि फिर ट्रांजिस्टर में कलेक्टर पर जाता है यही सप्लाई आपका। तो जो आपका रेड वायर है, तो यदि ट्रांजिस्टर सप्लाई है तो उसके कलेक्टर पर आपको लगा देना है, लेकिन आपको दोस्तों एस टी आर लगा हुआ है तो उसे आपको निकाल देना है। यदि ट्रांजिस्टर लगा हुआ है सप्लाई में तो उसे आपको निकाल देना है और कलेक्टर वाले पॉइंट की जगह आपको जो रेड वायर है उसे लगा देना है। और दोस्तों, यह जो इसका ब्लू वायर है, मतलब कि जो आप देखेंगे अधिकतर आपको ग्रीन वायर मिलेगा, किसी किसी module में अधिकतर आपको ग्रीन वायर ही मिलेगा, उसे आपको ऑप्टो कपलर में कनेक्शन करना है। तो ऑप्टो कपलर में दोस्तों उसका कनेक्शन आप कैसे करेंगे, तो आप देख सकते हैं ऑप्टो कपलर में एक तरफ आपको बिंदी दिख रही है, या इसका एक नंबर का पहचान है कि यह इसका एक नंबर का पिन है जिधर आपको बिंदी दिखेगा, और इसके सामने वाला आपका चार नंबर पिन है। तो चार नंबर पिन पर आपको जो ग्रीन वायर हो गया आपका, जैसे कि इस पर ब्लू वायर दिया गया है, उसे आप यहाँ लगाएंगे। और प्रिंट से मैंने इसका जो चार नंबर का पिन है तो उसे ओपन कर दिया है। और इसका तीन नंबर पिन जो है तो हमें ग्राउंड रखना है। यदि आपको इसमें जैसे कि ग्राउंड है आप देख सकते हैं तीन नंबर पिन, और यदि नहीं है किसी किट में तो आपको तीन नंबर पिन ग्राउंड करना होगा। और इसके बाद जो चार नंबर पिन है तो वहाँ आपको जो आपका ग्रीन वायर होगा उसे आपको सोल्ड कर देना है। जैसे कि इसका ग्रीन वायर की जगह ब्लू वायर दिया गया हुआ है तो दोस्तों ग्रीन वायर, ब्लू वायर कोई भी हो सकता है। तो आपको इस प्रकार से सोल्ड कर लेना है, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसे सोल्ड कर दिया है। और इसके बाद मैं इसे आपको पावर ऑन करके भी दिखाता हूँ कि हमारा power supply सही होता है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं कि power supply हमारा टेलीविज़न का ओके हो चुका है। और अब दोस्तों इसका जो वोल्टेज है, तो हमें वोल्टेज सेट करने के लिए इस पर मॉडल पर प्रीसेट दिया गया होता है। प्रीसेट को आपको हल्का हल्के से घुमा के और जो टीवी पर आपका लगभग 110 वोल्ट के जहां आपको मिलना चाहिए वहां आपको चेक करना है। अगर आपको 110 वोल्ट से कम मिलता है, ज़्यादा मिलता है, तो आपको प्रीसेट से घुमा के उसे 110 वोल्ट के लगभग में आपको सेट करके रखना है। तो मैं आपको इसका वोल्टेज भी चेक करके दिखा देता हूँ कि हमें वोल्टेज जो है फ़िलहाल कितना मिल रहा है। तो अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमें लगभग 112 113 वोल्ट के लगभग में जो है हमें सप्लाई जो है मिल रहा है बिना लोड दिए हुए। तो दोस्तों इसका आप देख सकते हैं, मैं आपको वोल्ट भी दिखा देता हूं। तो आपको यह जो module है इस पर प्रीसेट होता है, प्रीसेट को आप कम ज़्यादा करके और वोल्टेज जो है एडजस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको प्रीसेट को तेज़ी से नहीं घुमा देना है, मतलब कि ज़्यादा आपको नहीं घुमा देना है। इससे क्या होगा कि आपका हाई वोल्टेज बनेगा और आपका आउटपुट ख़राब हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप किसी भी ख़राब टीवी पर module जो है लगा सकते हैं बड़ी आसानी के साथ। दोस्तों अगर आपसे ऑप्टो कपलर का कनेक्शन करते नहीं आता है, जैसे कि जो ग्रीन वायर दिया गया होता है इस पर ब्लू वायर दिया गया है, तो आप केवल रेड वायर और ब्लैक वायर लगाकर भी काम चला सकते हैं। दोस्तों नमस्कार।